Greek mythology की सीरीज के दौरान वैसे तो हमने Majorly Gods को ही डिसकस किया पर अब हम इस mythology के monster, creatures को भी डिसकस करेंगे जिन में सबसे पहले बारी आती है सैला की तो चलिए बिन कोई देर किये Let's Get Started Greek mythology में सैला को सी monster की तरह जाना जाता है जो समुदर के बबंडरू की गहराई में रहती है सैला एक 12 feet creature है जो 6 snacks, terrifying heads और 3 rows of teeth के साथ अपेर होती है वैसे तो Greek mythology में सैला को पहले एक beautiful nymph की तरह देखा जाता था पर जब उसे अपनी beauty पर बहुत जादा गमंड हो गया और वो अपनी beauty को God से compare करने लगी तब उसे Gods ने उसे इस प्यानक राक्षस में बदल दिया दूसरी स्टोरी के हिसाब से God Glaucus सेला को बहुत जादा पसंद करते थे पर God Glaucus को Sorcerous सरस बहुत जादा पसंद करती थी और उसे जब सैला के बारे में पता चला तो उसने jealousy के कारण सैला के bathing water में poison को मिला दिया ताकि वो भी एक demon में बदल जाए पर Gods के curse के कारण सरसी monster में बदल गई God of the Poseidon को भी सैला के myth से जोड़ा जाता है क्योंकि अपने lustful nature के कारण वो भी सैला की beauty के दिवाने हो गए जिसके बारे में जब उनकी wife Amphitrite को पता चला तो उन्होंने सैला को monster में बदल दिया Greek mythology में सैला की habits को slightly different बता जाता है जैसे कि उसका particularly random six sailors को अपना निशाना बनाना या फिर all of sudden एक ship को अपने attack से destroy कर देना सैला को forces और सीटो जैसे deities of sea की daughter बता जाता है जो gorgons के भी parents है यानि gorgons और deformed creature of sea एक तरह के सैला के ही sibling थे सैला का first encounter Jason and Argonauts में निज़र आता है बट क्योंकि Jason को Hera और Athena का support था इसलिए वो सैला और इन narratives के चंगुल से असानी से बच गया Jason के बाद Odysseus दूसर Greek hero था जिसका Trozen Wars से लोटते हुए सैला से सामना होता है जिसे भी अपने जान बचाने के लिए six sellers को sacrifice करना पड़ा जिस state में सैला रहती थी उससे state of Messina का नाम तिया चाता है जो की Italy और Sicily के बीच में access करती है आज भी सैला के legends इस area में बहुत famous है तो दो सब्सक्राइब में अपने टाइम में सी में तहल का मचा रखा था अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो पर और प्लीज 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 सब्सक्राइब मैं चैनल ताकि हम एक wonderful community develop कर सकें तब तक के लिए goodbye मिलते हैं अपने next वीडियो में